आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आयुर्वेद क्या है और इसकी परिभाषा क्या है, इसके पिता कौन है यानी कि जन्मदाता कौन है। देखिए, आयुर्वेद दो शब्दों से मिलकर बना है, पहला है आयु और दूसरा है वेद। आयु मतलब उम्र, एज, और वेद जो आप पढ़ते हैं शास्त्रों में। देखिए, आयुर्वेद विश्व की प्राचीनतम चिकित्सा पद्धतियों में से एक है और ऐसा माना जाता है कि आयुर्वेद विज्ञान, कला और दर्शन इन तीनों का मिश्रण है। आयुर्वेद का नाम का अर्थ जीवन से संबंधित ज्ञान के बारे में लिया जाता है। आयुर्वेद भारतीय आयुर्विज्ञान पर आधारित है और पूरे की पूरी आयुर्वेद जो है तीन चीज़ों पर आधारित है, जिसे त्रिदोष कहा जाता है, यानी कि वात, पित्त और कफ। इन तीन दोषों के असंतुलित होने पर ही मानव से जो शरीर होता है वह अस्वस्थ होता है। और अगर वात, पित्त और कफ इन तीनों का आप संतुलित करते हैं तो मानव शरीर स्वस्थ रहता है, ऐसा आयुर्वेद का कहना है। आयुर्वेद के पितामह यानी कि जन्मदाता महर्षि चरक जी को कहा जाता है और चरक जी ने एक पुस्तक लिखी है चरक संहिता, उसी के आधार पर आयुर्वेद की अधिकांश जो जड़ी बूटियां हैं वो मिलती हैं। अब आइए जानते हैं आयुर्वेद की परिभाषा क्या होनी चाहिए। तो आयुर्वेद आयुर्वेद अर्थात जो शास्त्र जीवन के विज्ञान का ज्ञान कराता है उसे ही आयुर्वेद कहते हैं। स्वस्थ व्यक्ति और आतुर यानी कि रोगी के लिए उत्तम मार्ग बताने वाले विज्ञान को आयुर्वेद कहते हैं। यह इसका दूसरा परिभाषा। और तीसरा परिभाषा क्या है? जिस शास्त्र में आयु शाखा, आयु विद्या, आयु सूत्र, आयु ज्ञान, आयु लक्षण, आयु तंत्र, इन सभी की संपूर्ण जानकारी हमें मिलती है उसे हम आयुर्वेद कहते हैं। तो बस आज की इस वीडियो पे इतना ही। अगले हम पूरे के पूरे आयुर्वेद पे सीरीज लाने वाले हैं और आयुर्वेद की चिकित्सा पद्धति के साथ साथ सभी प्रकार के जो बीमारियां होती हैं उनके हम दवाइयों के भी नाम बताने वाले हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको स्वस्थ रहने में मदद मिले। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, घर पे रहिए।